दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे Onlyayurveda डॉट कॉम के आज के इस यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, आज एक नया टॉपिक आपके सामने पेश है और दोस्तों ये डिस्कशन शुरू करने से पहले आपसे एक बार आग्रह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको नए अपडेट्स का पता लगता रहता है। और दोस्तों अगर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो आपके जो मित्रगण हैं वो भी इन वीडियोस का लाभ ले सकेंगे। तो दोस्तों आपसे आग्रह है कि आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें। और दोस्तों आज का टॉपिक बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं शीतली प्राणायाम के बारे में। तो योग का महत्व तो आप जानते ही हैं और योग को लेकर के हमने पहले भी कई वीडियोस किए हैं। तो शीतली प्राणायाम एक आसन है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और इसके क्या फायदे हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे। इसकी विधि कुछ इस तरह से है। जीभ बाहर निकालें, जीभ को दोनों ओर इस तरह से मोड़ें कि जीभ की आकृति ट्यूब जैसी बन जाए। इस ट्यूब की मदद से आप मुंह में सांस भरिए। हवा इस ट्यूब में से गुजरकर मुंह के तालू को ठंडक प्रदान करेगी। इसके बाद जीभ अंदर कर लें और नियंत्रण पूर्वक सांस धीरे धीरे नाक द्वारा बाहर निकालें। सांस भरते हुए आपको आवाज सुनाई देगी, जिस प्रकार तेज हवा चलने पर हमारे आसपास आवाज सुनाई देती है। और शीतली प्राणायाम का अभ्यास 10 बार कभी भी कर सकते हैं। गर्मी के मौसम में आप इसकी अवधि इच्छा अनुसार बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों, आप ये प्राणायाम जब कर रहे हैं तो ख्याल रखें कि आसपास की जगह प्रदूषित ना हो और कम से कम 10 चक्रों का अभ्यास करें। अभ्यस्त होने पर 5 से 10 मिनट तक अभ्यास करें, आपको इसका लाभ होना चाहिए। और इससे जो होने वाले लाभ हैं वो इस तरह से हैं। शीतली प्राणायाम के अभ्यास से भूख प्यास पर नियंत्रण प्राप्त होता है, शरीर को ठंडक मिलती है। गर्मियों में इसका अभ्यास जरूर करना चाहिए। इससे मानसिक स्तर पर शांति मिलती है और भावनात्मक संतुलन आता है और शरीर में प्राणों का प्रवाह नियमित होता है। इससे मांसपेशियों में स्थिरता और ढीलापन आता है, रक्तचाप भी कम होता है, इसलिए उच्च रक्तचाप वालों के लिए अच्छा आसन है। प्राणायाम से हृदय, फेफड़े और तंत्रिका तंत्र मजबूत होते हैं और काम कार्यक्षमता बढ़ती है। और जो प्राणायाम शुरू करने से पहले कैसे योग गुरु के दिशा निर्देशों का पालन जरूर कर लें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। और दोस्तों आप ये जरूर करके देखें, आपको इसका लाभ मिलना चाहिए। और इसके कुछ और भी पहलू हैं जो कि आप डिटेल में हमारी वेबसाइट Onlyayurveda डॉट कॉम पर जाकर के देख सकते हैं। आपको इसकी इन्फॉर्मेशन डिटेल में मिल जाएगी। आप Onlyayurveda डॉट कॉम जरूर विजिट करें। और दोस्तों इन्फॉर्मेशन और के साथ जरूर शेयर करें ताकि और लोग इसका लाभ ले सकें। और आपको कोई फीडबैक या कमेंट्स आदि हैं वो हमारे साथ जरूर शेयर करें।